तो हेलो फैट कैसे हैं आप दोस्तों आज मैं आपको ताने वालों एक सेक्योर्टी ट्रिप या पोसकते प्राइबसी टेप देने वालों जो कि आपको अपने मोबाइल में हमेशा चाहिए अगर आपके पास वह हो रहा है तो उसको कैसे वपर रिजॉल्व करेंगे जैसा कि आप देख रहे हों कि मैंने थम्नेल लगा रहा है और थम्नेल पे थोड़ा सा अलग सा आपको दिख रहा होगा कि स्क्रीन पे ग्रीन डॉल्ट जैसा आ रहा है तो यह क्यों आता है यह प्राइबसी के लिए बहुत इंपोर्टन दोस्तों वीडियो उसकी मत करना वीडियो जरूर देखना पूरी और हो सके तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करना है चलते हैं दोस्तों आगे मेरे चैनल ऐसा है टेक मैं तो जैसा कि मैंने बता है मैं आपको बताने हूँ कमाल की प्राइबसी टिप या वो सकते हैं एक सेक्योर्टी टिप बताने वालों अगर आप यहा पर देखेंगे श्क्रीन बे जाके आपको देख रहे होंगे उटर पर बैटरी कि तरह से आपको एक वहाँ पर ग रीकोर्डिन निजेeten से करेंगे तो यप अब को आपको बता भी देगा क कि निशान बनवा रहा है कि यहां पर कोई माईक को आपको कःसिस असक्राइ यह आपको बता भी रहा है तो यह बहुत सारे लोगों के साथ होता है और हमेशा होता ही है कुछ apps ऐती होती है जो आपके data या बोल सकते हैं आपके mobile में access ले लेती है और background में run करती है जैसे like camera access like आपका mic access तो वो सब चीज़े record होती है बाद में कुछ भी use हो सकता है तो इससे आपको बचने के लिए क्या बता हूँ आपको बताने मला हूँ इसको कैसे आप identify कर पाएंगे कि कौन सी app ये work कर रहे है तो like आपको यहाँ नीचे की तरफ click करना है जहां mic आ रहा है आपको उस पर click करना है तो आपको करना है अबको आपको क्या करना है या तो उसकी access को बंद करेchem अगर आपकी use की नहीं है नहीं तो Amazon पे जाना है Amazon App को जाना है उसको यहाँ से यहाँ पर click करके uh info में जाकर उसको close कर देना है जहाँ तक को सके उसकी permission का यी बंद कर दोगे तो जादा बैस्ट है आप यहाँ जाए इसकी परमिशन को don't allow कर दो जैसे ही आप don't allow करेंगे तो आप देखेंगे वो वहाँ पर बंद हो गया आप देख रहे होंगे उसका एक्सिस वहाँ पर बंद हो चुका है ऐसे ही अगर मैं camera use करूँगा तो camera जब तक मैं चलाओंगा जब तक आपको उपर बताता रहेगा कि camera used हो रहा है अब देख रहे हैं camera और mic दोनों use हो रहा है तो यह इस तरीके से work करता है अगर background में भी चलते जा रहा है तो मतलब कि आपके साथ कुछ न कुछ कही गलट कोई app कर रहे है तो आपको उसको जरूर देखना चाहिए और उसको identify करके close कर देना चाहिए आपको उसकी permission को hold कर देना चाहिए यह video मुझे बहुत important लगी क्योंकि यह तो चलो genuine app है कुछ ऐसी apps होती है रियल में जो spike करती है तो उसके लिए आपको बचना चाहिए और इन सब चीजों को allow नहीं करना चाहिए तो उमीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो thank you दोस्टों मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज चैनल को दो सब्सक्राइब कर लोग नोडिशन मेरा आगा ताकि ऐसी नहीं update आपको सबसेल मिलती रहे तो thank you